Hello everyone, welcome to KD Academy. Like, share and subscribe कीजिए और press the bell icon. Hello everyone, welcome back to KD Academy. आज हम बात करेंगे एक उर्मी काव्य की, नंबर नाइन, हंकारी जा। यह सुंदरम के द्वारा लिखा गया है। सुंदरम उपनाम है। सही नाम त्रिभुवनदास पुरुषोत्तम दास लुहार है। कवि है, वार्ताकार है, विवेचक है। एकदम अच्छे से साहित्य का सर्जन किया है। भरूच जो जिला है वहाँ पर एक मियाँ मातर करके गांव है, वह उसका वतन है। सबसे पहले स्टार्टिंग में एजुकेशन लिया, फिर बिजनेस के लिए अहमदाबाद में रहे। 1945 से जब तक मृत्यु ना हुई तब तक वह योग साधना के लिए पौंडीचेरी अरविंद आश्रम में रहे। गांधी युग के जो प्रमुख कवि होते हैं उसमें यह जो सुंदरम है वह काफ़ी फेमस है और योगदान भी काफ़ी श्रेष्ठ है। विवेचन, नाटक, प्रवास, निबंध, ट्रांसलेशन सब कुछ जो आ, ये जो लिटरेचर होता है उसमें होता है, तो वो सभी में कंप्लीट वर्क दिया है। काव्य मंगला, कोया भगतनी कड़वी वाणी, गरीबोना गीत, वसुधा, रंग रंग वादड़िया, यात्रा, वरदा, मुदिता जैसे काव्य संग्रह दिए। अर्वाचीन कविता और अवलोकन, विवेचन संग्रह ग्रंथ है। दक्षिणायन एक जो ट्रैवलिंग के पर लिखा गया एक पुस्तक है। प्रकृति और परम तत्व, ये दोनों को कॉम्बिनेशन देकर अच्छे से कविताएं लिखी गई हैं। रणजीत राम सुवर्ण चंद्रक, महिला पारितोषिक, नर्मद सुवर्ण चंद्रक, साहित्य एकेडमी दिल्ली से भी ऐसे काफ़ी अवार्ड्स मिल गए हैं। यह रचना प्रभुदर्शन की तीव्र झंखना सेवता है और भक्त हृदय की जो उत्सुकता होती है उसके साथ जोड़ी गई है। भक्त हृदय भूखी सबरी जैसा होता है। जैसे हमने सुना था कि सबरी ने अपने राम के लिए एक एक जो बेर थे उसको अच्छे से टेस्ट करके फिर राम भगवान के लिए रखे थे। वह सिर्फ ramdarshan को भूखी थी।
जब जूठे किए गए बोर बेर जब राम जी को अर्पण करते हैं तो राम जी भी स्वीकार कर लेते हैं। बैर देने के बाद वह सिर्फ यही चाहती थी कि मुझे राम जी के दर्शन हो, उससे मैं संतोष प्राप्त करूं और त्यागी बनकर योग को पाऊं। यह पूरा संसार एक घाट की तरह है। यहाँ पर हमारे अहंकार से बिल्कुल अच्छे से रहा नहीं जाता। वो एकदम सिंपल सोबर सा, एकदम पतला सा एक धागे की तरह होता है। उससे ही पूरा संसार यहाँ पर टिका हुआ है। यहाँ पर कवि कहते हैं कि उसे किनारे से संतोष नहीं है, वह किनारा से दूर एक सागर में जाने को व्यतीत है। परम तत्व को पाने के लिए कंटिन्यू वह जाती रहती है। कवि यहाँ पर जो हमारा मन है उसको ऐसा बोलते हैं कि वह तो हमारा मालिक है। जैसे श्री कृष्ण ने किनारे पर जो बांधी हुई नाव थी उसे संसार में जाने की परमिशन दी थी और बोला था कि यह जो नाव है उसको संसार के पार ले जाओ। In this prayer, the intense desire of God's darshan has been explained. The devotee's heart is always eager to get the grace of God. Shabri gained cure and left suffering by Ramdarshan. The boat of life is tied with ego at the coast of the sea of the world. The poet wants to take the boat in the middle of the sea and enjoy the sail. In the end of the poem, the poet expressed his desire to gain moksha. यहाँ पर मोक्ष प्राप्त करने की बात की गई है। મારી બંસીમાં બોલ બે વગાડી તું જા, મારી વીણાની વાણી જગાડી તું જા. ઝંઝાના ઝાંઝરને પહેરી પધાર પિયા, કામના કમાડ મારા ઢંઢોળી જા. O God, please play some words in my flute. Please create some tune in my lute. Please come with rainy wind. Please open the door of desire. हे प्रभु, मेरी जो बंसी है उसमें आप एक या दो बोल, यानी कि जो फ्लूट के अंदर जो म्यूज़िक होता है आप उसको प्ले करके जाओ। जो मेरी ये वीणा है उसमें आप अच्छे से सुर बजा कर जाओ। और जैसे पवन के साथ बारिश भी आती है वैसे आप हमारे वहाँ पधारो। मैं मेरे मन के जो इच्छा रूपी द्वार है उसको ओपन करना चाहती हूँ।
પોઢેલી પાપણના પડદા ઉપાડી જરા, સોનેરી સોણલું બતાડી તું જા, મારી વીણાની વાણી જગાડી તું જા. સુની સરિતાને તીર પહેરી પીતાંબરી, દિલનો દડુલો રમાડી તું જા. Please remove the darkness of ignorance and show me the golden dream of spiritual knowledge. Please remove loneliness of my life and fill my heart with pleasure. जो ये अज्ञान रूपी अंधकार है उसको दूर करो और मुझे ज्ञान रूपी सोनेरा स्वप्न दिखाओ। मेरे जीवन के अंदर जो एक एकलता रही है, अकेलापन रहा है, उसको दूर कर कर मेरे हृदय के अंदर जो प्रसन्नता है उसको भर दो। ભૂખી સબરીના બોર બે એક આરોગી જા, જન્મ ભૂખીને જમાડી તું જા, મારી વીણાની વાણી જગાડી તું જા. ઘાટે બંધાણી મારી હોડી વછોડી જા, સાગરની શેરે ઉતારી તું જા. Please fulfill the desire of Sabri who is hungry for your darshan. By eating her few stoned fruits, my boat is tied with ego. Please sail it in the sea. भूखी सबरी है, उसके जो बोर बेर है उसको आप ऐसे ही ले लो और सिर्फ दर्शन के लिए इच्छा व्यक्त करती है, वह पूरी कर दो। मैं मेरे अहम से अटैच हूँ, यानी कि काफ़ी ego मेरे में भरा पड़ा है। प्लीज़ यह जो मेरी नाव है उसको आप यह संसार से पार करा दो। મનના માલિક તારી મોજના હલેસે, ફાવે ત્યાં એને હંકારી તું જા, મારી વીણાની વાણી જગાડી તું જા, મારી બંસીમાં બોલ બે વગાડી તું જા. O my God, please sail my boat where you desire with an hour of your wish. आप तो मन के मालिक हो, आपकी इच्छा से मेरी ये जो नाव है उसको आप आगे ले जाओ। आपको जहाँ पर इच्छा हो वहाँ पर यह नाव आगे लेकर चले जाओ, जैसी आपकी इच्छा है कर जाओ। Thank you so much. Keep watching. Bye.